अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी, सिंपल रेसिपी है आलू और मूंगरे की। अच्छा, नॉर्मली मैंने देखा है कि लोग मूंगरे बहुत शौक से नहीं खा रहे होते, बट अल्लाह ताला की बहुत बड़ी ब्लेसिंग है और इसको अच्छे तरीके से अगर पकाया जाए तो ये बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए मैं आपको सिखा देती हूँ आज कि इसको आपने टेस्टी कैसे बनाना है। तो सबसे पहले ऑयल ले लें, एक चमचा ऑयल का ले लेना है, उसको थोड़ा सा अपने मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेना है। अच्छा जी, जब ऑयल गर्म हो जाए तो फिर इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे दालचीनी के दो पीसेस। एक मैं डाल रही हूँ इसमें बादियान का फूल और इसको थोड़ा सा मैं मिक्स कर लूँगी इसके अंदर और तकरीबन एक मिनट तक मैं इसको पका लूँगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी एक अदद प्याज, मीडियम साइज़ का प्याज था वो इसमें डाल लेना है। और अभी ऐसा करना है आप लोगों को कि आपको इसको थोड़ा सा प्याज को पका लेना है कि थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए। और ये थोड़ा सा, ये देखिए आपके सामने है, ये मैंने एक तो एक से दो मिनट के लिए मैंने इसको पका लिया है मीडियम फ्लेम के ऊपर और इसका कलर भी चेंज हो गया है यहाँ पे थोड़ा बहुत। तो इसी वक्त आपने डाल देना है एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। तो वो डालकर हमने लहसुन अदरक को भी थोड़ा पकाना है एक दो मिनट के लिए ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन भी दूर हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर आप देख लीजिए एक दो मिनट हो चुके हैं और अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ हरी मिर्च। हरी मिर्च तीन अदद मैंने इसमें डाली है। आप देखिएगा अगर ज़्यादा तेज़ हरी मिर्च है तो आप दो भी डाल सकते हैं, बट अगर कम तेज़ है तो तीन भी रखिए। इस सालन में बहुत अच्छी लगती है हरी मिर्च। सो ये डालने के बाद मैंने इसको थोड़ा सा बिल्कुल पकाया है और उसके बाद इसमें टमाटर तीन अदद डाल दिए हैं मैंने। मीडियम साइज़ के टमाटर हैं और टमाटर से ऑब्वियसली टेस्ट बहुत अच्छा होता है, आपको पता ही है। तो अभी टमाटर को हमने इतना पकाना है कि टमाटर का पेस्ट रेडी हो जाए। इसको मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको पकाएंगे और अच्छे तरीके से मज़ीद ये पक जाए और बिल्कुल बैठ जाए। उसके लिए हम ये करेंगे, हम इसमें ऐड कर लेंगे थोड़ा सा पानी। आधा कप पानी मैंने इसमें डाला है और ये डालने के बाद इसको हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से पका लेना है। और अगर आप चाहें तो कवर करके भी रख सकते हैं लो मीडियम फ्लेम के ऊपर। अगर हम कवर करके रखें कोई चीज़ तो वो जल्दी से पक जाती है। सो अभी मैं इसको कवर कर रही हूँ। दो तीन मिनट में ये बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बन जाएगा। इतने टाइम में हम मूंगरे कर लेते हैं बॉयल। मैं मूंगरे को अलग से बॉयल कर लेती हूँ क्योंकि समटाइम्स ऐसा होता है मूंगरे हार्ड होते हैं, वो सालन में जाके जल्दी से गलते नहीं हैं। सो इनको अलग से बॉयल कर लेते हैं। अभी ये देखिए दो तीन मिनट हो गए हैं, मैं देख लेती हूँ कि पेस्ट कैसा है। ये देखिए ज़बरदस्त किस्म का पेस्ट रेडी हो चुका है टमाटर का। आप देख ही रहे होंगे कि ये बहुत अच्छा फ़ाइन एक पेस्ट तैयार हो चुका है। तो इस टाइम पर हम अब इसमें डाल देंगे स्पाइसेस। नमक मैं डाल रही हूँ एक चाय की चम्मच, आप हस्ब ज़ायका डाल सकते हैं, मसाले हस्ब ज़ायका रख सकते हैं आप लोग। और फिर इसमें डाल रही हूँ मैं एक ही चाय की चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चाय की चम्मच हल्दी पाउडर, एक चाय की चम्मच ज़ीरा पाउडर, और एक ही चाय की चम्मच खुश्क धनिया पाउडर। ये डालने के बाद और एक थोड़ा सा मैं इसमें half tsp डाल रही हूँ गरम मसाला। अभी मैं इनको मिला दूँगी सब चीज़ों को और वही एक दो मिनट तक हम इनको पकाएंगे मसालों को भी, ताकि कच्चापन दूर हो। और फ्लेम यहाँ पर मीडियम ही है। सो ये देखिए, अभी इसमें मैं एक चाय की चम्मच lemon juice भी ऐड कर रही हूँ, इससे जो है वो टेस्ट बहुत मज़े का हो जाएगा। सो ये डालने के बाद भी आपने इसको जस्ट मिक्स करना है और जब ये मिक्स हो जाए, आप देखिए कितनी खूबसूरत शक्ल आ गई है इस वक्त मसाले की। इसमें इस टाइम पर डाल दें दो अदद आलू। आलू भी मीडियम साइज़ के थे, वो मैं डाल चुकी हूँ। और आपको यहाँ मैं बताती चलूँ कि मेरे पास moongry आधा किलो थे, तो मैं आधा किलो का ही आपको मैं बता रही हूँ। आलू भी हमें गलाने हैं पूरे तरीके से। तो फिर मैं इसमें डाल रही हूँ half cup पानी, ताकि आलू गल जाएं। आलू को हम कम्प्लीटली ही गलाएंगे क्योंकि हमने moongry अलग से गला लिए हैं। सो अभी इसको फिर से मैं ढक के छोड़ दूँगी ताकि हमारे आलू भी अच्छे से इसमें कुक हो जाएं। अभी हम देख लेते हैं कि आलू हमारे गल गए हैं, इस वक्त मैंने चेक किया है। सो देखिए मसाले में बहुत अच्छे तरीके से रच भी गए हैं और ये बहुत अच्छे फ़ाइन कुक हो चुके हैं। सो इस टाइम पर moongry भी बॉयल हो गए थे। मूंगरों का पानी आपने निकाल लेना है अच्छे तरीके से छलनी में डाल के। और अभी moongry डाल लेते हैं हम अपने आलूओं के साथ, उनको मिक्स कर लेते हैं मसाले के साथ। और ये देखिए इसको आपने मिक्स करना है। और अभी चूँकि हमारे moongry गले हुए हैं, सो अभी इनको बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम इनको तकरीबन दो से तीन मिनट तक इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद कवर करके छोड़ देंगे लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर। और ये देखिए कि ज़बरदस्त किस्म का हमारा आपको नज़र भी आ रहा होगा कि moongry, aalu moongry हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अच्छे तरीके से मसाले जो हैं वो जा चुके हैं मूंगरों में भी। और अभी चूँकि हमें स्मोकी बनाना है इसको, तो स्मोकी बनाने के लिए ये होगा कि हम एक प्लेट रख लें और उसमें आप कोयले को सबसे पहले जो है वो दस से बारह मिनट तक अच्छे तरीके से गर्म कर लें। उसके बाद उसको किसी प्लेट में डाल के अपने सालन के अंदर रख लें और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल लें और अब इसको ढक के छोड़ दें। जब तक इसकी स्मोक ख़त्म नहीं होती तब तक हम इसको ढक के रखेंगे। और इस तरीके से हमारी बहुत अच्छी smoky moongry रेडी हो जाएंगे। और अभी एंड में हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया, जितना आपको ज़रूरत हो उतना डाल सकते हैं।
मैं अक्सर जब बनाऊँ तो स्मोकी मूंगरे बना लेती हूँ क्योंकि अच्छे लगते हैं, खुशबूदार होते हैं, बड़ा अच्छा लगता है खाने में और स्मेल भी बहुत अच्छी आती है, उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। सो ये देखिए हमारे मूंगरे, आलू मूंगरे, Smoky Aalu moongry बेसिकली बिल्कुल तैयार हैं और ये खाने में बहुत अच्छे लगेंगे। इसको आप अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, रोटी नान के साथ आप इसको खा सकते हैं। सो ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मज़ीद मेरी नई आने वाली वीडियो तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।